नमस्कार दोस्तों, welcome to direction study point, मैं सौरभ शुक्ला। दोस्तों, बिहार दरोगा मुख्य परीक्षा के लिए आपको लगातार वीडियो दी जा रही है और इस वीडियो में हम सामान्य हिंदी के जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट पचास प्रश्न लेकर आए हैं। क्योंकि देखिए, हिंदी में आपको क्वालिफाई होना ज़रूरी है, नहीं तो आपकी सामान्य ज्ञान की कॉपी चेक नहीं की जाएगी, इसलिए आप हिंदी को हल्के में बिल्कुल मत लीजिए और हिंदी को भी जो है प्रैक्टिस सेट जो है लगाते रहिए। तो पचास में से कितने प्रश्न आप सही करते हैं ज़रूर बताइएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न क्या है, नयन का तद्भव शब्द क्या है? देखिए, नयन एक तत्सम शब्द है, आपको पहचानना है कि नयन का तद्भव शब्द क्या है। देखिए, वे शब्द जो संस्कृत से बिगड़ कर आते हैं उन्हें हम तद्भव कहते हैं और जो संस्कृत के शुद्ध शब्द होते हैं उन्हें हम तत्सम कहते हैं। तो नयन का जो तद्भव हमारा हो जाएगा, देखिए नयन बिल्कुल गलत लिखा हुआ है, तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? नयन जो है बिल्कुल सही हमारा हो जाएगा। नयन का तद्भव शब्द क्या होगा? नयन जो है ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए, इस वीडियो में पचास प्रश्न है, पचास प्रश्न में से आप कितने सही करते हैं अपना स्कोर जो है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जिससे दोस्तों हमें पता चलेगा कि आप कितने प्रश्न सही कर पाते हैं। दूसरा प्रश्न है, पत्र का तद्भव शब्द क्या होगा? देखिए, पत्र एक तत्सम शब्द है, यानी कि संस्कृत का शुद्ध शब्द है, तो पत्र का तत्सम क्या होगा? सही, देखिए पत्र का तद्भव क्या होगा, तो सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? पत्ता। जो पत्र का तद्भव यानी कि बिगड़ा हुआ रूप है वो क्या है? पत्ता। यहाँ पर जिन लोगों ने भी सी को चुना उनका जवाब करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, अंटी मारना एक मुहावरा है, इसका अर्थ क्या है? अंटी मारना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो देखिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कम तौलना। जब कोई भी दुकानदार कोई भी चीज़ कम तौलता है तो उसे हम कहते हैं अंटी मारना, यानी कि कम तौलना। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी बिहारी भाषा की बोली नहीं है? तो आपको पहचानना है कि निम्नलिखित में से कौन सी बिहारी भाषा की बोली नहीं है। देखिए, आपको पता होना चाहिए कि हिंदी की पांच उपभाषाएं हैं और पांच उपभाषाओं में सत्रह कुल मिलाकर बोलियां हैं। देखिए, उन्हीं में से एक हमारी उपभाषा क्या है? बिहारी। और बिहारी के अंतर्गत तीन हमारी बोलियां आती हैं। कौन कौन सी? देखिए, मगही, मैथिली और भोजपुरी, ये सभी जो है बिहारी बोली के अंतर्गत आते हैं। लेकिन जो छत्तीसगढ़ी है यह बिहारी भाषा के अंतर्गत बोली नहीं आती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो बी हमारा है राइट हो जाएगा। देखिए, छत्तीसगढ़ी जो है यह पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत? देखिए, पूर्वी हिंदी के अंतर्गत तीन भाषाएं आती हैं। कौन कौन से? अवधी एक आता है हमारा, आपको याद रखना है, एक हमारा अवधी हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा बघेली और तीसरा हो जाएगा छत्तीसगढ़ी। ये तीनों भाषाएं जो है पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, पावक शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? देखिए, पावक शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा, देखिए पो प्लस अकह क्या हो जाएगा? पो प्लस अकह जो है पावक जो हमारा है, पावक का संधि विच्छेद ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अगर हम बात करें कि यहाँ पर संधि कौन सी लगी है तो आपको याद रखना है यहाँ पर अयादि संधि का जो है यहाँ पर प्रयोग हुआ है पावकह में। तो ऑप्शन नंबर बी जिन लोगों ने चुना है उनका जवाब जो है राइट हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, अंधे के आगे रोना का क्या अर्थ है? देखिए, अंधे के आगे रोना का अर्थ होता है व्यर्थ का प्रयत्न करना, क्योंकि अंधा व्यक्ति आपको रोते हुए देख नहीं सकता है, तो अंधे के आगे रोना का मतलब होता है व्यर्थ का प्रयत्न करना। तो इस प्रश्न का हमारा ऑप्शन नंबर जो बी है राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, झांसी की रानी उपन्यास के लेखक कौन हैं? देखिए, झांसी की रानी एक बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास है, तो आपको पहचानना है कि झांसी की रानी के उपन्यास के लेखक कौन है। तो हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option number A, Vrindavan Lal Verma. देखिए, वृंदावन लाल वर्मा ने जो है झांसी की रानी उपन्यास लिखी है, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पथिक का पर्यायवाची है? देखिए, पथिक मतलब होता है राहगीर, बटोही, मुसाफिर, पंथी। देखिए, सभी जो हमारे हैं पथिक के ही पर्यायवाची है। देखिए, मुसाफिर हो गया, बटोही, पंथी, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? पथिक के ही पर्यायवाची हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर डी, ये सभी जो है करेक्ट हो जाएगा हमारा पथिक के लिए। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, शिष्ट का विलोम क्या होगा? देखिए, बहुत ही आसान सा प्रश्न है। तो शिष्ट का जो हमारा विलोम होगा वो हो जाएगा अशिष्ट। क्या हो जाएगा? शिष्ट का हो जाएगा अशिष्ट। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न की क्या है? अगला प्रश्न हमारा है कि बच्चों को थपकी देकर सुलाने का गीत, इसे क्या कहते हैं? देखिए, जो अनेक शब्दों का एक शब्द होता है, तो बच्चों को थपकी देकर सुलाने का गीत जो होता है उसे हम क्या कहते हैं? तो आप सभी को पता होगा, बच्चों को थपकी देकर सुलाने का जो गीत होता है उसे लोरी कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी, बी जो है लोरी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, अनुकूल में कौन सा समास है? तो देखिए हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न ये है, अनुकूल में कौन सा समास है? तो देखिए यहाँ पर राइट आंसर हमारा हो जाएगा अव्ययी भाव समास। देखिए पहचानना कैसे आपको, अनुकूल में जो है अनु क्या है हमारा, अनु एक उपसर्ग लगा हुआ है। क्या है? अनु उपसर्ग लगा हुआ है। देखिए जिस भी समास का जो पहला पद उपसर्ग हो, यानी कि पहला पद हमारा अव्यय होता है, वो हमारा अव्ययी भाव समास होता है। देखिए जैसे कि जहाँ पर प्रति लगा हो, जैसे कि प्रतिदिन, अनु लगा हो, इसके अलावा अधि लगा हो, ये सभी हमारे उपसर्ग होते हैं, तो ये सभी हमारे अव्ययी भाव समास में आ जाएंगे। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी अव्ययी भाव समास यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सत्पुरुष में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है? देखिए सत्पुरुष में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है, तो आपको अगर हम इसका विच्छेद करेंगे देखिए क्या हो जाएगा, सत प्लस पुरुष। सत्पुरुष में क्या हो जाएगा? सत प्लस पुरुष, तो उपसर्ग देखिए शब्द के पहले लगता है, तो सत्पुरुष में जो सत है शब्द के पहले जुड़ा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर जो डी है राइट हो जाएगा। सत्पुरुष में सत जो है उपसर्ग के रूप में प्रयुक्त हुआ है। अगला प्रश्न देखिए क्या है, अगला प्रश्न हमारा है, तीन वर्ष उपन्यास के लेखक कौन है? देखिए तीन वर्ष एक बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास है, इसके लेखक कौन है? तो देखिए हमारा यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Bhagwati Charan Verma जो हैं तीन वर्ष उपन्यास के लेखक हैं। जिन लोगों ने भी बी को चुना होगा उनका जवाब राइट हो जाएगा। देखिए आपको ऐसे प्रश्न की रेगुलर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्योंकि हिंदी के कुछ आसान प्रश्न ऐसे होते हैं जिन्हें आप बाद में भूल जाते हैं, तो यहाँ पर आपको रेगुलर जो है प्रैक्टिस आपके लिए ज़रूरी है। अगला प्रश्न है, काली आंधी जो एक रचना है इसके रचयिता कौन है? तो देखिए काली आंधी के रचयिता हैं, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा कमलेश्वर। कमलेश्वर जो है काली आंधी के रचयिता हैं, ऑप्शन नंबर जो हमारा ए है राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, उसने कहा था कहानी के लेखक कौन है? देखिए जो उसने कहा था कहानी है इसके लेखक हैं चंद्रधर शर्मा गुलेरी। सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number C Chandradhar Sharma Guleri जो है इन्होंने उसने कहा था नामक कहानी लिखा था। अगला प्रश्न देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी समूहवाचक संज्ञा है? देखिए निम्नलिखित में से कौन सी समूहवाचक संज्ञा है? देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए पहला ऑप्शन क्या है, झुंड। झुंड भी समूहवाचक संज्ञा है, सभा भी समूहवाचक है और सेना भी समूहवाचक है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए झुंड, सभा और सेना ये सभी समूहवाचक संज्ञा है, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी ये सभी करेक्ट हो जाएगा। देखिए जहाँ पर भी किसी समूह का बोध हो, जैसे कि सेना हो गया, हमारा कोई भी दल हो गया, जैसे कि सभा हो गया, झुंड, ये सभी है जो है हमारे समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है, सरस्वती का पर्यायवाची निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? तो आपको पहचानना है कि निम्नलिखित में से सरस्वती का पर्यायवाची कौन सा नहीं है। तो देखिए पहला ऑप्शन क्या है, शारदा, ये सरस्वती का पर्यायवाची है। इंदिरा सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है। भारती भी सरस्वती का पर्यायवाची है और वागेश्वरी भी जो है सरस्वती का पर्यायवाची है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है इंदिरा। ऑप्शन नंबर बी जिन लोगों ने चुना है उनका जवाब बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सूर्य का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो देखिए इन लिखित इन सभी में से सूर्य का पर्यायवाची कौन सा नहीं? देखिए खरांशु है, पतंग है, तिमरारी भी है, लेकिन जो हिमांशु ऑप्शन नंबर डी है, देखिए जो हिमांशु है सूर्य का नहीं बल्कि चंद्रमा का पर्यायवाची है। देखिए आपको ऐसे याद रखना होगा, हिम मतलब क्या होता है? बर्फ। हिमांशु मतलब बर्फ का अंश। देखिए जो हिम है, बर्फ हम मानते हैं कि जो चंद्रमा है बहुत ठंडा होता है, तो हिमांशु मतलब हमें होता है हमारा चंद्रमा, हिम का अंश क्या है? चंद्रमा। तो हिमांशु आपको हमेशा याद रखना होगा, जहाँ पर हिम का नाम है वो हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हिमांशु मतलब ये चंद्रमा का पर्यायवाची है। अगला प्रश्न है, कपटी का विपरीतार्थक शब्द क्या है? देखिए कपटी का विपरीतार्थक यानी कि विलोम हमारा क्या हो जाएगा? निष्कपट। कपटी का विलोम क्या हो जाएगा? निष्कपट हमारा जो है ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। कृतज्ञ का क्या होता है? कृतघ्न। देखिए कृतज्ञ का अगर हम पूछें विलोम, विलोम क्या होता है, तो कृतज्ञ का जो हमारा विलोम होता है कृतघ्न होता है। अगला प्रश्न है, उदात्त का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा, यानी कि विलोम क्या होगा? तो उदात्त का हो जाएगा अनुदात्त। ऑप्शन नंबर सी उदात्त का क्या हो जाएगा? अनुदात्त जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, इनमें कौन सही सुमेलित नहीं है? देखिए पहचानना है कि इनमें से कौन सही सुमेलित नहीं है। देखिए पहला ऑप्शन क्या दिया हुआ है, विवाद और विवादास्पद। देखिए जो विवाद और विवादास्पद है यह कुछ प्रकार के समानार्थी शब्द हैं। ऑप्शन नंबर बी क्या है, विजय पराजय, देखिए विलोम है, विरह का मिलन विलोम है और मृदुल का कठोर विलोम है। देखिए ये तीनों एक जैसे दिख रहे हैं, लेकिन जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है विवाद का विलोम जो है विवादास्पद नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर जो हमारा ए यहाँ पर है सही सम्मिलित नहीं है। जिन लोगों ने भी ए को चुना है उनका जवाब राइट हो जाएगा। अगला उत्पन्न प्रश्न है, पसीने से उत्पन्न के लिए एक शब्द क्या प्रयुक्त होता है? देखिए जो पसीने से उत्पन्न होता है उसे हम क्या कहते हैं? तो यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा स्वेदज। देखिए स्वेद मतलब होता है पसीना, आपको यहाँ पर याद रखना है, स्वेद मतलब होता है पसीना, और जब हम अगर लगा दें तो स्वेद से जन्मा हुआ क्या होता है? स्वेद से जन्मा हुआ स्वेदज, यानी कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। जलज क्या होता है? जल में जन्मा हुआ, जलज मतलब जल में जन्मा हुआ, जैसे कि कमल। अंडज मतलब क्या होता है? अंडे में जन्मा हुआ। तो यहाँ पर याद रखना है पसीने से उत्पन्न मतलब स्वेदज, यानी कि स्वेद से उत्पन्न हुआ। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जो पहरा देता है के लिए एक शब्द क्या होगा? देखिए अनेक शब्द के लिए एक शब्द में हमारा आ गया, तो जो पहरा देता है उसे हम प्रहरी कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? जो पहरा देता है उसे प्रहरी कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, युग का निर्माण करने वाला के लिए एक शब्द क्या होगा? देखिए युग का निर्माण करने वाला के लिए एक शब्द क्या होगा? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा युग निर्माता। सही आंसर क्या हो जाएगा? युग का निर्माण करने के लिए युग निर्माता जो है हमारा सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला प्रश्न, कहीं का नहीं रहना किस मुहावरे का अर्थ है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? घर का ना घाट का। देखिए जो घर का ना घाट का मतलब होता है कहीं का न रहना। यहाँ भी हमारा ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दो टूक बात कहना का मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? देखिए दो टूक बात कहना का अर्थ होता है स्पष्ट कह देना। क्या होता है? स्पष्ट कह देना, यानी कि जैसे कि आपने सुना होगा भारत ने चीन को दो टूक बात कह दी, तो भारत ने चीन को स्पष्ट रूप से कह दिया। तो ऑप्शन नंबर हमारा ए यहाँ पर है, दो टूक बात कहना मतलब स्पष्ट कह देना। अगला प्रश्न है, मुंह की खाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो देखिए मुंह की खाना का मतलब होता है बुरी तरह हारना। आप कह सकते हैं कि चीन जो है भारत से मुंह की, चीन को भारत से मुंह की खानी पड़ी। क्या कह सकते हैं? चीन को जो है भारत के की भारत से मुंह की खानी पड़ी। तो हम यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा? मुंह से खानी पड़ी, यानी कि बुरी तरह हारना पड़ा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारा राइट हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए क्या है, गर्दन उठाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? देखिए गर्दन उठाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा प्रतिवाद करना। गर्दन उठाने का मतलब क्या होता है? जवाब देना या फिर प्रतिवाद करना। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित आवारा मसीहा किसकी जीवनी है? तो देखिए बहुत ही प्रसिद्ध है आवारा मसीहा, और यह जीवनी है शरद चंद्र चट्टोपाध्याय। किसकी है? शरद चंद्र चट्टोपाध्याय की जीवनी है आवारा मसीहा। यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिए क्या है, किस वाक्य में क्रिया भूतकाल में नहीं है? तो आपको पहचानना है कि किस काल में क्रिया जो है वह भूतकाल में नहीं है। देखिए वह पढ़ रहा था, ये भूतकाल में है। उसने पढ़ाई की थी, ये भी भूतकाल में है। उसने पढ़ाई कर ली थी, ये भी भूतकाल में है। लेकिन वह पढ़ने वाला है, यह क्या है? यह भविष्य काल में है। किसमें है? वह पढ़ने वाला है, ये किसमें है? भविष्यत काल में है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ण का उच्चारण तालु से नहीं होता है? तो पहचानना है कि निम्नलिखित में से किस वर्ण का जो उच्चारण है वो तालु से नहीं होता है। देखिए जो च वर्ण है, देखिए जो हमारा च वर्ग होता है इसका उच्चारण तालु से होता है, आपको याद रखना होगा। च वर्ण जो है वर्ग है इसका उच्चारण तालु से होता है, जैसे कि च हो गया, छ, ज, झ, च छ ज जो है इनका उच्चारण तालु से होता है। लेकिन जो हमारा क है, क का उच्चारण तालु से नहीं होता है, बल्कि क वर्ग का जो उच्चारण है वो कंठ से होता है। किससे, किससे होता है? क वर्ग का उच्चारण कंठ से होता है। देखिए आपको याद रखना है, क वर्ग का उच्चारण किससे होता है? कंठ से होता है। दूसरा हमारा च वर्ग का किससे होता है? तालु से। च वर्ग का उच्चारण होता है तालु से। फिर उसके बाद हमारा क्या होता है? प वर्ग जो होता है हमारा ओष्ठ होता है। क्या होता है? प वर्ग हमारा ओष्ठ से बोला जाता है। देखिए इसके बाद हमारा क्या होता है? ट वर्ग। ट वर्ग किससे बोलते हैं हम? ट वर्ग जो होता है मूर्धा से बोलते हैं। तो ये आपको याद रखना है, क वर्ग कंठ से, च वर्ग तालु से, ट वर्ग मूर्धा से और प वर्ग जो है ओष्ठ से बोले जाते हैं, याद रखना है आपको। अगला प्रश्न है, अंतर्गत में कौन सी संधि है? देखिए अगर हम अंतर्गत का अगर हम विच्छेद करेंगे तो क्या आएगा? अंतः प्लस गत, क्या होगा? अंतःगत। तो यहाँ पर हमारा विसर्ग आया है तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी विसर्ग संधि जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तुलसीदास की रचना रामचरितमानस किस बोली की साहित्यिक रचना है? देखिए रामचरितमानस एक महाकाव्य है और यह किस भाषा में लिखा हुआ है? तो अवधी भाषा में लिखा हुआ है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। तुलसीदास की रामचरितमानस जो है अवधी में लिखित एक महाकाव्य है। अगर हम इसके अलावा तुलसीदास की अन्य रचना की बात करें, देखिए कवितावली, गीतावली, दोहावली, बरवै रामायण, रामाज्ञा प्रश्नावली, वैराग्य संदीपनी, रामला नछू, ये सभी जो है तुलसीदास की अन्य प्रमुख रचनाएं हैं। अगला प्रश्न है, जिस समास का पहला पद विशेषण तथा दूसरा पद विशेष्य होता है वह क्या होता है? देखिए जिस समास का पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य होता है वो हमारा होता है कर्मधारय समास। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। जैसे कि मृगनयनी, देखिए आपने सुना होगा मृगनयनी यानी कि मृग के समान नयन वाले, तो ये हमारा क्या हो जाएगा? कर्मधारय समास। अगर हम बाकी देखें, देखिए द्वंद्व समास में क्या होता है? द्वंद्व समास में प्रथम पद तथा उत्तर पद दोनों प्रधान होते हैं और इसके बीच में और का लोप होता है, जैसे कि राजा और प्रजा, सुख और दुख, रात और दिन, ये सभी हमारे द्वंद्व समास हो गए। अव्ययी भाव समास में क्या होता है? पहला पद अव्यय होता है और प्रधान होता है, जैसे कि प्रतिदिन, अनुसार, इस प्रकार से जो शब्द होते हैं अव्ययी भाव समास होते हैं। द्विगु में क्या होता है? पहला पद जो होता है संख्यावाचक होता है। द्विगु समास में पहला पद संख्यावाचक होता है, जैसे कि त्रिभुवन, तीन भवनों का समूह, इस प्रकार से जो होते हैं हमारे द्विगु समास होते हैं। तो आपको सभी समास याद रखने हैं। अगला प्रश्न है, शिष्टमंडल कौन सी संज्ञा है? देखिए शिष्टमंडल जो है यह समूहवाचक संज्ञा है, क्योंकि शिष्टमंडल जो होता है यानी कि एक समूह है, शिष्ट का मंडल है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर क्या हो जाएगा? समूहवाचक संज्ञा राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, पीली साड़ी दुकान से खरीदी है, इस वाक्य में विशेषण तथा विशेष्य क्या है? देखिए विशेषण वह होता है जिसका जि, जिस जो हम विशेषता देते बताते हैं, और विशेषण वो होता है जिसकी हम विशेषता बताते हैं। देखिए पीली साड़ी, देखिए साड़ी यहाँ पर क्या है? साड़ी यहाँ पर है विशेष्य। देखिए विशेष वो होता है जिसको हम विशेषण देते हैं। पीली यहाँ पर क्या है? विशेषण है। पीली यहाँ पर हमारा क्या है? पीली विशेषण हो जाएगा और साड़ी विशेष्य हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा सही क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए पीली और साड़ी। देखिए विशेषण हमारा क्या है? पीली, और विशेष क्या है? साड़ी। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? देखिए प्रशस्त में पहचाना है कौन सा शब्द शुद्ध है। तो देखिए जो प्रशस्त है वो शुद्ध रूप से इस प्रकार लिखा जाता है। कैसे लिखा जाता है? प्रशस्त। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर प्रशस्त का बिल्कुल राइट राइट हो जाएगा। प्रशस्त का शुद्ध रूप वर्तनी की दृष्टि से ऑप्शन नंबर हमारा जो ए है करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए क्या तुमने रोटी खाई, यह किस प्रकार का वाक्य है? देखिए क्या तुमने रोटी खाई, यह प्रश्नवाचक वाक्य है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। क्या तुमने रोटी खाई, यह एक प्रश्नवाचक वाक्य है। अगला प्रश्न है, वह वस्तु जिसके आर पार न देखा जा सके। देखिए वह वस्तु जिसके आर पार देखा जा सके उसे हम बोलते हैं पारदर्शी। पारदर्शी मतलब आर, आर पार देखा जा सके। अगर हम इसे में अ लगा दें यानी कि अपारदर्शी यानी कि आर पार न देखा जा सके, तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा? जिसके आर पार न देखा जा सके उसके लिए अपारदर्शी शब्द का प्रयोग होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, शिकारी ने बाघ मारा, इस वाक्य में किस कारक के परसर्ग का प्रयोग हुआ है? देखिए शिकारी ने बाघ को मारा, इसका अगर हम देखेंगे तो क्या हुआ है? शिकारी ने बाघ को मारा, तो कारक क्या हो जाएगा? कर्ता ने कर्म को, कर्म में हमारा को कारक आता है। देखिए शिकारी ने बाघ को मारा, ऑप्शन नंबर ए कर्म कारक जो यहाँ पर है राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, मिठास शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो देखिए अगर हम मिठास का विच्छेद करेंगे तो क्या आ जाएगा? मीठ प्लस आस। क्या होगा? मीठ प्लस आस। और प्रत्यय क्या है? शब्द के पीछे जुड़ता है, तो मिठास में जो है आस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी जो है राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, जी नहीं भरना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? जी नहीं भरना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संतोष न होना मतलब जी न भरना। सी ऑप्शन जिन लोगों ने चुना है उनका जवाब बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, जानबूझकर मुसीबत में पड़ना किस मुहावरे का सही अर्थ है? तो देखिए जानबूझकर मुसीबत में पड़ना का सही अर्थ होता है आग में कूदना। क्या होता है? आग में कूदना मतलब कि जानबूझकर मुसीबत में पड़ना। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, मुगल जो है किस भाषा का शब्द है? तो देखिए जो मुगल है यह किस भाषा का शब्द है? करेक्ट आंसर हो जाएगा तुर्की। देखिए जो मुगल है यह तुर्की भाषा का एक शब्द है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हिंदी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस भाषा की रचना में हुआ? यानी कि जो हमारी हिंदी भाषा है इसका सर्वप्रथम प्रयोग किस भाषा की रचना में हुआ? तो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा फारसी भाषा की रचना में। देखिए जो हिंदी का सबसे पहले प्रयोग है वह फारसी भाषा की रचनाओं में हुआ था, तो आपका याद रखना होगा ऑप्शन नंबर जो डी है करेक्ट हो जाएगा फारसी। अगला प्रश्न है, परिवार की संज्ञा का उदाहरण है। तो देखिए जो परिवार होता है यह समूहवाचक संज्ञा का उदाहरण किसका? परिवार समूहवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, यशोदा हरि पालने झुलावे, हलरावे दुलरावे, मल्हावे जोई जोई कछु गावे। तो देखिए यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है यशोदा हरि पालने में, यानी कि जो यशोदा है वह हरि यानी कि कृष्ण को पालने में झुला रही हैं, तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से जो है वात्सल्य रस हो जाएगा। देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, वात्सल्य रस जो है करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा इस प्रश्न में। और आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो देखिए ज्योतिर्मय लिखना है हमें। तो देखिए यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, ज्योतिर्मय का जो हमारा शुद्ध रूप होगा, अगर हम लिखें तो आपको देखिए लिख कर प्रयास करिए, ज्योतिर्मय का शुद्ध रूप होगा हमारा कुछ इस प्रकार से। ऑप्शन नंबर जो सी है ज्योतिर्मय का जो रूप है वर्तनी की दृष्टि से बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन नंबर सी जिन लोगों ने चुना उनका जवाब राइट हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको हिंदी के 50 प्रश्न दिए जो कि आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट थे। आपने 50 में से कितने प्रश्न सही किए हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आपके जितने भी स्टडी रिलेटेड फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप में वीडियो को जरूर शेयर करिएगा, जिससे अधिक से अधिक लोगों तक दोस्तों पहुँच पाए। देखिए।